सो हाय गाइस, कैसे आप सभी लोग। गाइस आज जो हम करने वाले हैं वो कलर Hair Color Change करने वाले क्लाइंट का। इनका जो पुराना हेयर कलर है इन्होंने ग्लोबल प्लस हाईलाइट ले रखी थी और इस बार इन्हें कुछ नहीं कराना, ज़्यादा प्री लाइटनर यूज़ नहीं कराना, डायरेक्ट कलर से थोड़ा सा कलर चेंज कराना है, थोड़ा सा ना डार्क की साइड जाना है मैम को। तो आप देख सकते हो नीचे जो है काफ़ी ज़्यादा वार्म टोन है, देख सकते हो पुरानी हाईलाइट्स है और ग्लोबल भी है। तो मैम को Global Hair Color चाहिए, थोड़ा सा ऊपर से डार्क नीचे से लाइट में ही चाहिए, तो थोड़ा कल पैटर्न में भी थोड़ा सा जो है वो कलर अच्छा लगे। और जो हम कलर ट्यूब यूज़ करने वाले हैं वो तीन कलर ट्यूब यूज़ करेंगे। एक तो पहला nine point one colour tube use करेंगे, ठीक है गाइस। 9.1 जो है हम थोड़ा सा ज़्यादा निकालेंगे और उसके बाद जो हम कलर ट्यूब यूज़ करेंगे गाइस वो करेंगे हम 8.32 की। और ये 8.32 और 9.1 और तीसरी कलर ट्यूब कौन सी है वो आपके मैं वीडियो में दिखाने वाला हूँ और थ्योरिकली भी मैं आपको समझाने वाला हूँ, इसलिए लास्ट तक वीडियो आपको एंड तक ज़रूर देखा करो। मैं आपको बताता हूँ कि अभी मैं जो है आपको प्रैक्टिकली समझा रहा हूँ, आप इसकी थ्योरी भी देख लोगे ना, समझ लोगे तो आपका ना कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो मैंने 8.32 कलर ले लिया है और इसमें मैं जो है वो फ्लेम रेड का टच डाल रहा हूँ। जो है इसको मैं ना ज़्यादा ग्राम में नहीं लूँगा, सिर्फ एक सेंटीमीटर लूँगा, ज़्यादा नहीं लूँगा रेड कलर। और ये रेड कलर मैं इस कलर में क्यों डाल रहा हूँ ये भी मैं आपको आगे थ्योरी में वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को गाइस आप ज़रूर देखा करो, पूरी वीडियो देखा करो। तो देखिए गाइस ये प्रॉपर तरीके से ना निकल नहीं रहा था, तो सबसे आसान तरीका मैं आपको बताता हूँ निकालने का कि आपको उसमें सेंटीमीटर भी ईजिली आपको दिख जाएगी। देखिए ब्रश के ऊपर आप इस तरीके से निकालो, ये हमारा हो गया एक सेंटीमीटर, ठीक है गाइस। थोड़ा सा और निकालूंगा मैं ये हल्का सा बस, ठीक है। टोटली मिला के एक सेंटीमीटर से थोड़ा सा बड़ा ही है भाई। आपको प्रॉपर मिक्सिंग में थ्योरी में आपको समझाने वाला हूँ। तो गाइस इसमें जो हम डेवलपर यूज़ कर रहे हैं वो हम यूज़ कर रहे हैं थर्टी वॉल्यूम, क्योंकि हमें ना ज़्यादा लिफ्टिंग चाहिए और ट्वेंटी भी नहीं लेगी क्योंकि ज़्यादा डार्कनिंग की साइड भी नहीं जाना, क्योंकि ऊपर के जो हेयर है वो न्यू फ्रेश ग्रोथ है तो उनको भी थोड़ी सी वो लिफ्टिंग चाहिए, तो थर्टी हमारे लिए इनफ है। अच्छे से कलर को बना लेंगे, अच्छे से बनाना है गाइस, क्योंकि इसमें रेड का भी टोन आपको सभी को पता है डला हुआ है, तो वो कहीं ना कहीं एक जगह लग गया ना हेयर पे तो वो अलग ही रेड टोन वहाँ पर आ जाएगी, तो वो बहुत ज़्यादा अजीब लगेगा। देखिए जितनी भी ऊपर की ग्रोथ है सारी न्यू ग्रोथ है ऊपर के हेयर की, और नीचे जो है वो कलर ट्रीटेड हेयर है जो इन्होंने पहले ग्लोबल प्लस हाईलाइट्स ली थी। तो गाइस ये देखिए अच्छे से कॉम करने हैं सेक्शन को। जिस सेक्शन पे आप ग्लोबल की एप्लीकेशन कर रहे हो उस सेक्शन पर एक भी टेंगल्स नहीं होना चाहिए, इसलिए सबसे पहले आपको क्या करना होता है, सबसे पहले आपको हेयर पे अच्छे से कॉम करनी होती है, then आपको एप्लीकेशन करनी है। और एप्लीकेशन आप सभी को पता है, जैसे कि मैंने आपको बताया इसमें थर्टी वॉल्यूम है, और थर्टी वॉल्यूम आप सभी को भी पता होगा कि रूट्स पर नहीं लगाते, तो हम रूट्स को छोड़कर ही एप्लीकेशन करेंगे। ये देखिए इस तरीके से आपको कलर को अच्छे से स्प्रेड करना है, सैचुरेट करना है और कॉम करनी है अच्छे से, ताकि जो प्रोडक्ट है अच्छे से हर जगह स्प्रेड हो सके और जो आपका रिजल्ट है वो इवनली आए, कहीं पैच ना आए। कहीं कम लगने से पैच आ जाता है, कहीं कलर ज़्यादा लगने से वहाँ ज़्यादा कलर लाइट हो जाता है। तो प्रोडक्ट आपका हमेशा इवन बराबर लगना चाहिए, इसलिए हम कॉम करते हैं। कॉम के जो ब्रिस्टल्स होते हैं वो सारे इवन होते हैं, तो वो प्रोडक्ट को मतलब बराबर मतलब बराबर रेशियो में स्प्रेड करते हैं, इसलिए हमें कॉम करते रहना ज़रूरी होता है। और सेक्शन बाय सेक्शन हम इसी तरीके से सारे बालों पे इस हेयर कलर को अप्लाई कर लेंगे। और थ्योरी में आपको मैं प्रॉपर समझाने वाला हूँ कि मैंने रेड क्यों लिया, नाइन पॉइंट वन क्यों लिया, एट पॉइंट थ्री टू क्यों लिया, ठीक है गाइस। और अगर आपके पास ये कलर ट्यूब नहीं है, आप कौन कौन सी कलर ट्यूब से कर सकते हो, ये भी मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो के एंड तक आप गाइस ज़रूर देखा करो, क्योंकि थ्योरी भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है प्रैक्टिकल को समझने के लिए। क्योंकि जब तक गाइस जिस चीज़ की आप थ्योरी नहीं समझोगे ना, उसका प्रैक्टिकल सिर्फ देखना, सिर्फ वो देखना ही रह जाता है। क्योंकि थ्योरी में आपको समझ आता है कि ये चीज़ हमने क्यों करी है, प्रैक्टिकल में तो पता चलता है कि इसको ऐसे करना है, लेकिन क्यों करा है वो आपको थ्योरी में समझ आता है। तो आपको थ्योरी प्रैक्टिकल दोनों ही ज़रूरी होती है। और ये आपके बेस पर ही मैं ही वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि आप लोग ही कहते हो, एक वीडियो में मैंने पूछा था कि मैं आप थ्योरी बनाऊँ ज़्यादा या प्रैक्टिकल, आप लोगों ने सबसे ज़्यादा कमेंट जो आई थी वो आई थी बोथ। तो आप दोनों ही बनाया करो, तो मैं दोनों इसलिए बना रहा हूँ। ऑलमोस्ट गाइस हमारी हेयर की एप्लीकेशन कंप्लीट हो चुकी है और मैं फाइनल इनका रिजल्ट भी आपको दिखाने वाला हूँ। उससे पहले हम जो हम वेट करेंगे बालों पे कलर का लगा के, उसको हम रखेंगे 45 मिनट्स। और आप सभी को पता है कि जो 45 मिनट्स हम जो वेट करते हैं वो मतलब एक प्रॉपर टाइमिंग नहीं है, वो अकॉर्डिंग टू हेयर टेक्सचर होता है। आप सभी को बताओ, हमेशा आप फैशन सेट को विजुअली चेक करा करो।
और गाइस आपको किसी भी तरीके की इंफॉर्मेशन चाहिए, हमारे सैलून से रिलेटेड कोई ऐसी भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो गाइस वो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पर मैंने विजिटिंग कार्ड दिया हुआ है, उस पर हमारा एड्रेस और नंबर दोनों चीज़ मेंशन है। तो आपको हमारे सैलून से रिलेटेड कैसी भी इंक्वायरी चाहिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। और गाइस हमारे सैलून का जो एड्रेस है कार्ड पे मेंशन है, एक बार मैं आपको बता भी देता हूँ। हमारा जो सैलून का एड्रेस है वो रोहिणी सेक्टर सत्रह मेन मार्केट राकेश मेकओवर के नाम से। गाइस ये न्यू दिल्ली में है, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं।
और गाइस आपको देखा होगा आपने, मैंने जो है कलर को बीच बीच में विजुअली चेक भी किया है। तो एक बार जो एप्लीकेशन को है वो हम रिपीट कर रहे हैं, क्योंकि फ्रंट पे जो कलर था इनका पता नहीं क्यों लेट आ रहा था। क्लाइंट तो मना ही कर रहे थे कि मैंने कोई यूज़ नहीं किया, और हमें भी पता है कि नहीं किया होगा यूज़, कभी कभार हो जाता है।
तो कभी भी कभी ऐसा आपको लगे कि कलर थोड़ा लेट आ रहा है जिस सेक्शन पर, उस पर आप दोबारा री एप्लीकेशन कर सकते हो। गाइस आफ्टर फोर्टी मिनट्स बाद हम देख रहे थे, देखो आपको दिख रहा होगा कि कलर भी जो है हमारा प्रॉपर आ चुका है। और थोड़ा सा फ्रंट पे भी एक बार हम चेक कर लेंगे। और एक बार शैम्पू सेक्शन पे अच्छे से आपको इमल्सीफाई करना होता है। जब आप कलर का शैम्पू करते हो ना तो एकदम से सारा कलर रिमूव नहीं करना होता। शैम्पू करते टाइम ना आपको पहले यही कलर को अच्छे से इमल्सीफाई करना है हेयर पे, और थोड़ा सा पानी ज़्यादा मतलब रूट्स पर लगाकर स्कैल्प पर भी कर दो, ताकि जो स्कैल्प जो हमने छोड़ी है उस पर भी कलर जो है आपका इवनली आ जाए। क्योंकि हमने अभी रूट्स पर नहीं लगाया है, वो हम शैम्पू सेक्शन पे ही पाँच सात मिनट इमल्सीफाई करेंगे, वो उधर ही रूट्स पर कलर जो है हमारा इवन आ जाता है। और गाइस हमारा कलर कंप्लीट करने के बाद हमने शैम्पू कंडीशनर करने के बाद कर्ल्स क्लाइंट के स्टार्ट कर दिया। और गाइस आपको मैं बता दूं कि ये कर्ल्स आपको किस तरीके से करने होते हैं, हम इन में करें या चाहे आउट में करें, आपके जो ये हेयर के एंड्स है ना, ये वाले एंड्स, ये आपको प्रेसिंग के अंदर ना टर्न नहीं करने हैं, ठीक है। तो आपको ये प्रॉपर एज it is इसी तरीके से छोड़ देने हैं जिस तरीके से ये एंड्स मैंने छोड़ रखे हैं। क्योंकि गाइस क्या होता है ना, इसको एंड्स पर करने से ना वो कर्ल्स जब आप ओपन करते हो ना, वो फिनिशिंग वो वाली लुक नहीं आती है जो आपको चाहिए होती है। क्योंकि हमें लूज़ कर्ल्स करने हैं और एंड्स भी अगर हम टर्न कर देंगे ना, वो गोल गोल उधर उधर घूमते हैं, एक जगह स्प्रेड नहीं रहते हैं, मतलब सेट भी नहीं रहते। तो आपको मोटे मोटे सेक्शन लेके फिंगर की मदद से इस तरीके से कर्ल्स को खोल देना है। और इनका ये था गाइस इनका फाइनल रिजल्ट। और काफ़ी ज़्यादा सटल लुक थी इनकी, सॉफ्ट लुक थी और काफ़ी ज़्यादा इनको प्यारी और पसंद आई थी, क्योंकि काफ़ी मतलब येलो येलो टोन में ही रह के इनको बोर हो चुकी थी हमारी क्लाइंट। तो इन्होंने बोला था थोड़ी सी जो लुक है ना थोड़ी ब्राउनिश की तरफ चले जाए, थोड़ा कलर डार्क की तरफ चले जाए, बस ऐसा डार्क की तरफ ना जाए जो ब्लैक भी ना दिखे, बिल्कुल नेचुरल लुक भी ना दे। तो हमने ये कर्ल्स करके क्लाइंट के अपने मतलब फिंगर से आपको इस तरीके से खोलने हैं। जब आप कर्ल्स को ओपन कर रहे हो तो गाइस आपको क्या करना है, अपने हाथों में थोड़ा सा जो है सीरम ले लेना है। अगर आप सीरम लोगे कर्ल्स पे शाइन भी अच्छी रहेगी और कर्ल्स में ना एक स्मूथनेस रहेगी। और कर्ल्स जो है जब आप ओपन करोगे ना कर्ल्स, वो एकदम स्मूथली खुलेंगे, मतलब एक दूसरे में ना उलझेंगे नहीं, फ्रीजी नहीं रहेंगे, ठीक है गाइस। आपको इसकी भी प्रॉब्लम दूर हो गई होगी इस वीडियो से कि आप लोग पूछ रहे थे कि स्टाइलिंग कैसे करें। मैंने एक सेक्शन आपको करके बता भी दिया है करके कि किस तरीके से करना है। इसी तरीके से आपको सारे कर्ल्स कर लेने हैं, देन आपको इस तरीके का फाइनल रिजल्ट मिल जाएगा। और गाइस अब गाइस इसकी ना हम थ्योरी को समझते हैं। तो गाइस इसकी थ्योरी को हम समझते हैं। देखिए गाइस सबसे पहले हमने क्या लिया था nine point one, eight point three two और हमने लिया था रेड, ठीक है, जो हमारा होता है पॉइंट सिक्स। तो गाइस देखिए हमने रेड कलर को क्यों मिक्स किया था, आप सभी को पता है कि जब हमारा जो बिफोर था उसमें ना कलर में वो थोड़ा नीचे ना कहीं कहीं ना लाइटर शेड था, उसमें ना कहीं ना कहीं येलो की टोन आ रही थी, ठीक है। अब येलो की टोन पे हम सीधा 9.1 करते या फिर 8.32 करते ना, तो 9 और आठ, आठ की जो डेप्थ है ये इस येलो को कम नहीं, ये बढ़ाती, ठीक है। तो ये ना येलो टोन को ना और ज़्यादा बढ़ाती, मतलब दबाती ही नहीं। तो हम कहीं ना कहीं हमें थोड़ा डार्क की साइड जाना था, जैसे कि मैंने बता-, बताया था आपको क्लाइंट को डार्क चाहिए था। तो हमें क्या करना होता है कि जो हमारे कहीं डार्कर शेड जो होते हैं ना, उनमें ना रेड के पिगमेंट होते हैं, उनमें हेयर में रेड के पिगमेंट ज़्यादा होते हैं, तो इसीलिए मैंने उनके बालों पे पॉइंट सिक्स जो है ऐड किया था और उसमें मैंने ऐड किया था एक सेंटीमीटर, ठीक है गाइस। आपको एक सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर आपको पॉइंट सिक्स हमने इसलिए यूज़ किया था। तो गाइस ये रीज़न आप समझ गए होंगे कि पॉइंट सिक्स मैंने क्यों ऐड किया था। बात करते हैं पॉइंट वन और eight point three two use क्यों किया। पॉइंट वन में आप सभी को पता है एस होता है जो हमारी कॉपर टोन को ख़त्म करता है, जो येलो के अंदर भी आप सभी को पता है कॉपर टोन होती है, उनके बालों में भी कहीं ना कहीं कॉपर टोन थी। और पॉइंट टू था जो वो जो हमें येलो को कम करना था उसमें हेल्प करता। पॉइंट थ्री में इसलिए लेके चला था क्योंकि ऊपर के हेयर को भी थोड़ी लिफ्टिंग देनी थी, थोड़ी सी वार्म टोन जाती तब जाके ऊपर वाले हेयर पे भी लिफ्टिंग मिलती, क्योंकि ऊपर का हेयर पूरा वर्जन था। अब बात करते हैं अगर ये कलर सेट नहीं होता आप कौन सा यूज़ कर सकते हैं। अगर आप लोरियल में यूज़ करते तो आप सेवन पॉइंट थ्री टू use कर सकते थे लोरियल के में, ठीक है गाइस। और सेवन डैश सिक्स फाइव use कर सकते हैं शॉर्टकॉफ में। तो बहुत सारे कलर है, युतिका वगैरह में सेवन पॉइंट एट थ्री use कर सकते थे, लेकिन एट पॉइंट थ्री में थोड़ा एक्स्ट्रा डार्क मिलता है, क्योंकि आप सभी को पता है मौका जो है वो बहुत ज़्यादा डार्क कर देता है। तो आप इस जितना आप कलर को कस्टमाइज़ करोगे ना उतना आपका कलर ना खिल कर आता है, बहुत ज़्यादा अच्छा आता है, क्योंकि कस्टमाइज़ करा हुआ कलर ना काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। तो I hope guys आपको अच्छी वीडियो समझ आ गई होगी। गाइस वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करना। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर, बाय बाय।